Hey viewers, welcome back to my channel Nabiya के टॉप टिप्स में आज हम बनाएंगे kheema makroni. इंस्टेंटली और इजी बन जाती है। टमाटर और प्याज से बनाएंगे, बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे मैक्रोनी पकाने के लिए पानी में थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल ऐड करके पानी को बॉईल कर लिया है। जब थोड़ा सा पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे आधा किलो मैक्रोनी। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ। इसको हम पचहत्तर परसेंट तक पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। ज़्यादा अगर पका लेंगे तो ये बहुत जल्दी टूट सकती है। इसको हम पचहत्तर परसेंट ही पकाएंगे। तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक फ्राइंग पैन लिया है, उसमें ऐड कर रही हूँ पचास एम एल ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस की हुई हाफ़ टी स्पून अदरक को। इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे ऑयल के साथ। फिर हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज को। प्याज को हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि ये हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती, तब तक इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज अब सॉफ्ट हो चुकी है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो टमाटर, कद्दूकस किए हुए टमाटर ऐड कर रही हूँ। इसको भी हम प्याज और टमाटर को अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये पूरी तरीके से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो ये देखिए अब ये सॉफ्ट हो चुके हैं ऑलमोस्ट। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। मिर्च को स्लाइसेस में कट के ऐड कर लिया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट। इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल में। हल्का सा जब फ्राई हो जाएगा तो हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। वो हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर लिया है, वन टीस्पून लाल मिर्च ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे। बस इतना मसाला ही ऐड करना है। फिर हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे, ये है मैगी मसाला। इसको मैंने टू टीस्पून ऐड कर लिया है। अगर आप दूसरा कोई पाउडर ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसमें टमाटो सॉस ऐड कर लेंगे। Two teaspoon tomato sauce add कर लिया है। फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। नमक ऐड करने के बाद थोड़ा सा विनेगर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके अच्छे से पका लेंगे। हल्का सा पानी ऐड कर सकते हैं आप इसमें, ताकि सारे मसाले अच्छे से पक जाए। जब मसाले सारे अच्छे से पक जाएंगे तो हम इसमें जो हमने कीमे को अलग से गला लिया था उसको ऐड कर लेंगे। इसको भी ऐड करके अच्छे से मिक्स करके टू मिनट्स के लिए हम इसको पका लेंगे। अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करते हुए अच्छे से पका लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक कप धनिया। धनिया मैं यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ ताकि जो कीमे की जितनी भी रेसिपीज़ आती है उसमें थोड़ा सा धनिया ज़्यादा ऐड करने से इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपके पास प्याज की जो भाजी होती है, प्याज की पत्ती बोलते हैं जिसे, वो भी है तो उसको भी थोड़े से ऐड करना। मेरे पास अभी तो अवेलेबल नहीं थी, इसलिए मैं धनिया ही थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर रही हूँ।
हम इसमें थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। बटर ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसमें जो हमने मैक्रोनी को अलग से गला लिया था उसको ऐड कर लेंगे। मैक्रोनी को ऐड कर लेंगे। मैक्रोनी सेवेंटी फाइव परसेंट तक पक चुकी है हमारी। और एक टिप देना चाहूँगी मैं यहाँ पे, अगर जब भी आप मैक्रोनी ऐड कर रहे हो मसालों में कोई भी मैक्रोनी, तो आप गैस का फ्लेम ऑफ ही कर दें, वरना आपकी मैक्रोनी फूट सकती है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब तैयार है हमारा kheemamakroni पककर। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ दूसरों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अगर नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।